तस्वीरे फ्रीदाबाद सेक्टर 37 बाईपास रोड की है जहाँ पर एक निशान कार में अचानक से आग लग गई कार चलक के मुदाबिक वह अपने दोस्त के साथ ब्रियानी खाकर लोट रहा था जैसे उनकी कार सेक्टर 37 के बाईपास मोड पर पहुंची तो उनके कार के AC से गराम हवा निकलने लगी जब उन्होंने कार रोपकर बोनट खोला तो बोनट खोलते ही आग की लपटे निकलने लगी और कार में आग काफी तेजी से फैलने लगी जिसके बाद उन्होंने कार में रखे कागज निकालने का प्रयास किया और इसी दोरान दोनों जुरस गए फिलाल इस घटना में कार पूरी तरह से जलकर स्वाह हो गई सुचना मिलने के बाद मोके पर पहुंची फायर ब्रिगेड ने आग पर काबू पाया लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी के बाद मोट इस घटना पम पेठे को चोट भी आई है बाद में पालजाए के हैं किसके पान किया था जे पूर आग बुजाने के लिए सबसे पहले कोन आया के तो के Evangel hym के अपया श्रक पॉप्स सब्सक्त जाएँ इन्हान पानी कोया और ना कोई पास में जाएगा किसी को पता नहीं था धर चैन्ड जाघियार पएजलम्हारा रहताज़ जानएक्ट हो ँसक्त沁म्हार ना को जाएगे हर्ठी जाएगा कि अपने दुपान से 37 गया था वहां पिरियानी खाके हम सराय से गोटते हुए आ रहे थे और बाइपास के से 37 गोट पर हमें एक तम गरम हवाई आगे से इसी चल रहा था और जैसे इसी चला थे वक्त मैं आपने साइड में डगाया और देखने लगे तो एक दम लपट आई उसके अगर साथ एक प्रेंड भी था तो उसको भी लगी मेरे को भी लगी मैं जैसे कागज लेने वह भगा तो एक दम उसके भी हाथ बाद जला मेरे भी हाथ कर लगी हम बख के जदा भी साइड भोगे सौडाइबर को गॉल करी फिर उन्होंने दस पंद्रा मिनट बाद वाद उनकी फाइर विकिट की गाड़ी आई टैंक कर आया था उसने बदले फिर उसके बाद आया फाइर विक पॉल कि एले बपोगे साइड पनी जाग आजा बुल कि एले जदेंगे भी हाइड भी मेंद्रा विक एली डह फिस्फशने इन्होंने बシ Stillुल ुल कर वाईबर कर दिस्वा होगे सरे बाले कर Protest ए ett